मटर पनीर का नाम सुनते ही लगता है कितना स्वादिष्ट सब्जी है, इसको बनाना तो बहुत मुश्किल होगा, लेकिन मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ सिर्फ एक ही मसाला के साथ बनने वाला सबसे इजी मटर पनीर की रेसिपी है। चलिए बनाते हैं इस आसान सी रेसिपी को। तो पनीर का सब्ज़ी बनाने में ना मसाले का जो रोल होता है वो बहुत ज़्यादा मेन होता है। मसाला ही तैयार करना पड़ता है जो इसमें टाइम लगता है। यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं, दो प्याज लिए हैं, थोड़े से अदरक लिए हैं और लहसुन लिया है। ये 200 ग्राम पनीर बनाने के लिए है, इतना काफ़ी होता है। तो चलिए अब फटाफट से पैन गरम करेंगे और उसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल कम ही डालें अभी, बाद में और इसको फिर से तेल डाल के बनाना है, तो अभी कम ही तेल डालें। इसके बाद इसमें हमने प्याज और टमाटर को पहले से काट के रखा है तो वो डालेंगे। तो आपको पहले लहसुन प्याज डालना है, उसके बाद टमाटर को हम डालेंगे। तो यहाँ पर लहसुन प्याज को थोड़ी देर के लिए चला लेंगे जिससे इसका जो कच्चा वाला स्माइल है ना वो निकल जाए। अभी अगर थोड़ा सा प्याज को भून देते हैं ना तो बाद में जब आप मसाले के साथ भूनेंगे तो जल्दी पक जाता है, इसीलिए अभी इसको हम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज का हल्का सा कलर चेंज होगा, यहाँ पर देखिए इतना ही पकाना है। प्याज हल्का सा कलर चेंज जैसे ही होता है इसमें हम कटा हुआ टमाटर भी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने टमाटर को काट लिया है, टमाटर के साथ अदरक डाल देंगे। अदरक को भी ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता है, ज़्यादा भुनना नहीं है, अदरक को सॉफ्ट ही रखना है, तो इसीलिए टमाटर के साथ डालना है। टमाटर और अदरक डालने के बाद इसको तीन से चार मिनट के लिए फिर से चला लेंगे। आँच को यहाँ पर हाई मीडियम पर रखें हैं, बिल्कुल कम नहीं करना है और बिल्कुल बढ़ाकर भी नहीं रखना है। तो यहाँ पर देखिए टमाटर हमारा सॉफ्ट हो गया है। तीन चार मिनट में टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है। तो बस यहाँ पर आपको गैस बंद कर लेना है और इसको ठंडा कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा प्याज ठंडा हो गया है। अब इसको मिक्सी जार में डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। तो इसका जब आप पेस्ट बनाते हैं ना तो इसमें आपको पानी नहीं डालना है, बिना पानी का ही इसको पीस लेना है। फिर उसी कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे और यहाँ पर मैं थोड़ा सा बटर डाल रही हूँ। अगर आपके पास घी है तो यहाँ पर घी भी डाल सकते हैं, बटर भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसको हल्का सा गर्म होने देंगे और मसाले डाल देंगे। अगर आपके पास मिक्सी जार नहीं है तो आप टमाटर और प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर उसको भून कर उसके बाद मसाले को इसी तरीके से भूनना है जैसे अभी मैं भून रही हूँ। लहसुन प्याज को इतना तक भून लेना है। इसके बाद यहाँ पर नमक डालेंगे, तो एक छोटी चम्मच नमक डाल दें और इसको अच्छे से मिला देंगे। आंच को यहाँ पर लो मीडियम करके रखें, मसाला को हमें अच्छे से भूनना है। यहाँ पर देखिए ये मसाले का पैकेट है, ये बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। अगर आप बोलेंगे मटर पनीर का मसाला दें तो वो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक पाव छोटा वाला इसको डाल देना है, तीन से चार चम्मच इसमें आएगा। अगर आपके पास ये मसाला नहीं है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, सारे मसाले डाल दें और गरम मसाला डाल दें।
तो यहाँ पर मैंने ये पाउच डाला है, थोड़ा सा यहाँ पर मिर्ची डालेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। अगर तीखा ज़्यादा खाते हैं तभी डालें, नहीं तो जो पाउच में मसाला आता है उसी से सब्ज़ी बहुत ही अच्छे बन जाता है। तो यहाँ पर मैं सब्ज़ी को सिंपल और आसान बनाने के लिए इस पैकेट का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको ढक के तीन चार मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर मसाला हमारा आधा भून गया है, इसको फिर से चला लेंगे। अभी इसको और भूनना है। यहाँ पर दो तीन मिनट बाद इसमें हम मटर डाल देंगे। तो मटर यहाँ पर मैंने फ्रोजन मटर लिया है। अगर आप फ्रेश मटर डाल रहे हैं ना तो उसको पानी में उबाल लें, चार पाँच मिनट उबालेंगे, मटर सॉफ्ट हो जाएगा। इसके बाद इसको तीन चार मिनट के लिए और पका लेंगे। तो इसको यहाँ पर मैं ढक दूँगी जब तक मसाला हमारा पक रहा है, हम पनीर को काट लेते हैं। ये पनीर को ना मैं बड़े बड़े पीसेस में डालूँगी, तो इसको मैं हल्का हल्का फोक से इस तरीके से निशान बना दूँगी, जिससे इसके अंदर जो ग्रेवी है वो जाए। इसके बाद इसको हम काट लेंगे। तो इस तरीके से मैं तीन चार कट लगा के, आप चाहें तो इसको छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। मैंने यहाँ पर बड़े बड़े पीसेस में काटे हैं पनीर को। तो इस तरीके की जब रेसिपी बनाते हैं ना, उसमें पनीर का थोड़ा बड़ा ही पीसेस अच्छा लगता है। अगर आप छोटे पीसेस काटते हैं तो आपको फोक से करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप पनीर को ऐसे ही काट के डाल दें। यहाँ पर मसाला हमारा अच्छे से भून गया है। मसाले से जब तेल अलग हो जाए, इसका मतलब मसाला हमारा भून गया है। तो यहाँ पर इसके बाद थोड़ा सा पानी डाल दें। तो मैं थोड़ा सा इसमें ग्रेवी रखूँगी, तो मैं यहाँ पर एक कप पानी डाल रही हूँ। पनीर के सब्ज़ी बनाने में ज़्यादा ग्रेवी अच्छा नहीं लगता है, तो पानी कम ही डालें। मसाला हमारा पहले से पका हुआ है तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। जैसे ही उबाल आता है ना, इसमें पनीर डाल दें। तो यहाँ पर मैं एक एक करके सभी पनीर को इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से मिला दें। और यहीं पर मैं थोड़ा सा Kasuri methi डाल रही हूँ इसको ऐसे। अगर आपके पास Kasuri methi नहीं है तो आप धनिया के पत्ता को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर यहीं पर डाल दें और उसके बाद इसको अच्छे से मिला देंगे, ठीक से मिक्स कर दें। और यहाँ पर इसको हमें ढक कर पकाना है। तो पहले मैं इसको अच्छे से मिला देती हूँ, उसके बाद मैं इसको ढक दूँगी और आँच को बिल्कुल कम कर दें और इसको लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने दें, जिससे सारे मसाले पनीर में अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पर पाँच मिनट बाद हमारा पनीर का सब्ज़ी बनके तैयार है। ग्रेवी आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट है, इससे ज़्यादा हमें ठीक नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, गैस को बंद कर दूँगी और चलिए मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ हमारा सब्ज़ी कैसा बना है। तो इस तरीके से इस सब्ज़ी को आप बनाइए और इसको आप पराठे के साथ एक बार ट्राई कीजिएगा। मैं यहाँ पर इसके ऊपर से धनिया का पत्ता रख देती हूँ, देखने में अच्छा लगेगा थोड़ा। पराठे, रोटी, चावल किसी के भी साथ खाइएगा, सबके साथ इसका स्वाद बहुत ही गजब का आता है। और मैंने एक ही मसाला आपको बताया है, जिससे कि अगर आप बिगनर है, बैचलर है, आपको मसाले का नाप नहीं आता है तो आप बहुत ही आसानी से इस रेसिपी को बना सके। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।